कोरोना महामारी के इस समय में राज्य के सबसे प्रभावित जिलों में इन दिनों मिनी लॉकडाउन चल रहा है 12 मई तक राज्य सरकार की और से आंशिक लॉकडाउन और साथी में रातरी कर्फ्यू दिया गया है जिसमें सिर्फ आवसक चीजों की दुकाने ही चालू रखने की इजाज़त है तब लगातार बीते कई दिनों से छोटे जो व्यापारी है उनकी और से आवाज उठाई गई है और उने भी दुकाने खुलने की मंजूरी दी जाए ऐसी मांग स्थानिक प्रसाशन समेट राज्य सरकार से की जा रही है तब आज हैर कटिंग सलून के जो एसोशियेशन है उनकी और से जिला कलेक्टर को आवेदन दिया गया जिसमें बीते डेड़ साल से यानि की कहा जाए कि जब से कोरोना आया है तब से इन सभी के व्यावसाए पर बहुत ही बुरी असर हुई है और उनकी आर्थिक हालत खस्ता हो चुकी है तब आंशिक लॉकडाउन में जो बारा मई तक है उसके बाद तेरा मई से इन लोगों को सुबह में दो से तीन घंटे दुकान चालू रखने की मंजूरी दी जाया ऐसी मांग की गई थी महेश लिमबाच या जो हैर कटिंग सलून एसोसीएशन के सदस्य है उनकी और से मीडिया को जानकारी दी गई करीबन चार हजार से जादा हैर कटिंग सलून बढ़ोदा शेहर में है जिनके जरीए उनके परिवार का पेट पल रहा है पर कुरोना महमर के चलते और आंशिक लॉकडाउन के चलते उनकी हालत खस्ता हो गई है तब जल से जल उने भी सुबह में दो से तीन घंटे प्यापार करने की मंजूरी दी जाए ऐसी स्तानिक प्रसाशन और जिला कलेक्टर से इन लोगों ने मांगी है अमने जे कैउ अमने एकसेप्ट चे अमने स्विकारी है जे परंद तु अमारी एक मांगणी एवी जे कि अत्यार नी जे परिस्तिती जे जे आगउ 59 अने ये पच्छी ना आ दीवस हो आ दीवस हो पच्छी पन 12 तारीक पची गवर्मेंट सू कासे अनू नकी नधी इतले अमारी एक सरकान एकज मांगनी जे कि अत्यारे वड़तरानी अंदर अमारी 4000 सलूनों जे 4000 उप्रांच सलूनों जे 4000 उप्रांच सलूनों तेमाज बिटी बालार आवे जे अने एमाना NCती नियू टका अमारा दुगांदारो आर्थिक 20 दरावे जे लाइट बिलो भरवाना भाडा भरवाना एंनकम टेक्स होς भरवाना आजे दुकानना चालू खर्चा राख्वाना कारी ग़रो ने बेठा पगारो आपपाना ये सीवाई अमारा समाध नामुक लोगोने जो वीमारी हो है तो एक तो कूरो नानो पाजो खर्चवाई ने उबोर है इतले आर्थिक भीस दोड़ वरसे इतली बदी अमारा समाध मा जेने कि अनी कोई लिमिट नहीं एनी एक नानो एक दमने डाकलो है आपू कि छिल्ला डोड़ वरसनी अंदर अब खबरो से लगातार अपडेट रहना हुआ आसान BRG News आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही BRG News की मोबाइल एप Google Play Store और App Store से डाउनलोड करें और खबरो से लगातार जुडे रहें